तो अब हम बात करते हैं भारतीय रेल के वर्ग पर। और भारतीय रेल का ये जो वर्गीकरण किया गया है वो रेलवे पटरी की चौड़ाई के आधार पर किया गया है। इसमें हमें तीन प्रमुख वर्ग देखने को मिलते हैं। पहला है ब्रॉड गेज या जिसे हम बड़ी लाइन कहते हैं, दूसरा है मीटर लाइन या मीटर गेज और तीसरा छोटी लाइन या हम जिसे नैरो गेज कहते हैं। अब आ, क्या होती है इसमें पटरियों की चौड़ाई, इस पर हम बात कर लें तो ब्रॉड गेज जो है या बड़ी लाइन, इसमें आ, जो रेल पटरियों के बीच की दूरी होती है वो 1.616 मीटर होती है। यदि हम पूरे भारत में देखें तो इसकी कुल लंबाई जो है वो तिरसठ हजार नौ सौ पचास किलोमीटर है 2019-20 के आंकड़ों के आधार पर। अब ब्रॉड गेज की जब हम बात कर रहे हैं तो बच्चों आपको पता होना चाहिए, जैसे जो हमारे छत्तीसगढ़ में यदि हम बात कर लें बिलासपुर रायपुर, तो ये आपके मेन ब्रॉड गेज वाली लाइन में पड़ते हैं जो साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे का हिस्सा है, जिसे हम हावड़ा मुंबई जो लाइन या रूट पे ये जो दोनों स्टेशन हैं और जिसमें हमारा जो बिलासपुर है वो एक प्रमुख रेलवे जोन है। जो हमने अभी 16 जोन की बात की थी, उसमें एक जोन जो है वो हमारे छत्तीसगढ़ का बिलासपुर जिला भी जो है वो इस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है। अब दूसरा हम देखते हैं मीटर लाइन। तो मीटर लाइन में पटरियों, रेल पटरियों के बीच की जो दूरी होती है वो एक मीटर होती है और पूरे भारत में इसकी लंबाई जो है वो 2402 किलोमीटर हमें देखने को मिलती है। तीसरा इसका जो वर्ग है वो छोटी लाइन या नैरो गेज कहलाता है और नैरो गेज में हम देखेंगे कि दो रेल पटरियों के बीच की दूरी 0.762 मीटर से लेकर 0.610 तक होती है। और पूरे भारत में इसकी लंबाई की बात की जाए तो लगभग 1604 किलोमीटर जो है वो नैरो गेज की लंबाई मिलती है। बच्चों, यदि हम नैरो गेज की बात कर रहे हैं, छोटी लाइन की, तो आपको ध्यान में होगा कि आपके रायपुर से धमतरी के बीच जो ट्रेन चलती है वो छोटी लाइन या नैरो गेज की ट्रेन होती है, जिसमें इन रेल पटरियों के बीच की दूरी जो है वो काफ़ी कम होती है। तो ये बात हो गई भारतीय रेल के अलग-अलग वर्गों की। अब हम आ, ये देखते हैं कि भारतीय रेल ने आ, क्या विकास किया है जब से भारतीय रेल की शुरुआत हुई है और अब तक।
और अभी भी वर्तमान में क्या-क्या काम जो है इसके विकास के लिए किए जा रहे हैं। तो हम देखते हैं कि जितने भी जो भारतीय रेल ने मीटर और नैरो गेज की जो लाइन है उसमें उसको ब्रॉड गेज में या बड़ी लाइन में बदलने का काम जो है वो एक वृहद पैमाने पर शुरू कर दिया है। शुरू कर दिया है क्या कहूँ कि लगभग जो मीटर और नैरो गेज की लाइन है वो ब्रॉड गेज में बदली जा चुकी है लगभग। अब इसके अतिरिक्त हम देखेंगे कि आपको ध्यान में होगा, आप जो पुरानी पिक्चर्स देखते होंगे उसमें आपने देखा होगा कि जो भारतीय रेल को दिखाया जाता है वो भाप या वाष्प चलित इंजन होते थे। कोयले से चलने वाली रेलगाड़ियाँ होती थी जिनके इंजन जो हैं वो कोयले से चलते थे। अब ये जितने भी जो भाप या वाष्प चलित जो इंजन हैं उनके स्थान पर डीजल और विद्युत इंजन को लाया गया है। इसका क्या फ़ायदा हुआ है? जहाँ पर भी आप घरों में भी कोयले को जलाते होंगे तो आप देखते होंगे कि उससे बहुत अधिक मात्रा में धुआँ निकलता है, जो एनवायरनमेंट को, हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करता है। तो जब से ये भाप चलित इंजन को प्रतिस्थापित कर दिया गया है, या हम ये कहें कि इनके स्थान पर डीजल और विद्युत इंजन को लाया गया है, तो जो रेलवे स्टेशन है और उन रेलवे स्टेशनों के साथ-साथ जो वो नगर है जहाँ पर वो स्टेशन स्थित है, वहाँ पर के पर्यावरण में काफ़ी सुधार आया है, क्योंकि धुएँ से जो होने वाला ये प्रदूषण है उस पर रोक लग गई है। इसके बाद जो कोयले चलित इंजन या वाष्प चलित इंजन को प्रतिस्थापित करने का उद्देश्य ही हम कहें कि पर्यावरण में सुधार लाना था उस संबंधित स्टेशन या संबंधित शहर के पर्यावरण में। इन सब के अलावा भारत में जो मेट्रो रेल है उसने नगरों की परिवहन व्यवस्था में हम कह सकते हैं कि एक नई क्रांति ला दी है। अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी ना, जिसमें हमने कहा था कि पूरे भारतीय रेल को आ, एक वृहद आकार के कारण 16 रेल मंडलों में विभाजित किया गया है और मेट्रो रेल को मिलाकर कुल 17 रेल मंडल आते हैं। तो वही मेट्रो रेल की ही हम बात कर रहे हैं कि जब से ये मेट्रो रेल आया है इसने भारत की पूरी परिवहन व्यवस्था या जिन नगरों में ये मेट्रो रेल संचालित है उस नगर की परिवहन व्यवस्था में एक नई क्रांति जो है वो ला दी है।
भारतीय मेट्रो रेल के शुरुआत की यदि हम बात करें तो 1972 में कोलकाता में मेट्रो रेल के साथ हुई थी और ये जो मेट्रो रेल है वो दमदम से लेकर टोलीगंज तक 16.45 किलोमीटर की दूरी में चली थी।
हम भारत में रेल परिवहन के विकास की बात कर रहे थे और हमने देखा था कि इसके लिए कुछ मुख्य जोन, सत्रह रेल जोन बनाए गए हैं। तो 16 मुख्य रेल जोन के साथ इसमें मेट्रो रेल का मुख्यालय भी शामिल है। तो हम थोड़ी बात कर लेते हैं। भारत में मेट्रो रेल जो है, इसका शुभारंभ सन 1972 में कोलकाता मेट्रो रेल के साथ हुआ। ये परियोजना सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में अपना संपूर्ण स्वरूप जो है वो ग्रहण कर पाई। दमदम से टोलीगंज तक विस्तृत इस भूमिगत रेल मार्ग की कुल लंबाई 16.45 किलोमीटर है। दिल्ली मेट्रो रेल की स्वीकृति उन्नीस सौ छियानवे में दी गई थी और इसका व्यावसायिक परिचालन सबसे पहले 25 दिसंबर 2002 से तीस हजारों से शाहदरा के बीच हुआ था। मेट्रो रेलवे संशोधन अधिनियम 2009 को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र नई दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई तथा चेन्नई महानगर क्षेत्रों में मेट्रो परियोजनाओं को उचित वैधानिक स्तर प्रदान करने के लिए लागू किया गया है। तो बच्चों, अगर आपसे पूछा जाए छोटे प्रश्न के रूप में कि भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत कब से हुई, तो आपका उत्तर होना चाहिए 1972। और कहाँ हुई थी, तो ये है कोलकाता में। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि कोलकाता में कहाँ से कहाँ तक, तो आपका उत्तर होगा दमदम से टोलीगंज तक।
अब हम बात करें कि इस मेट्रो रेल के साथ साथ पूरे भारतीय रेल की एक और महत्वपूर्ण उपलब्धि जो है वो कोंकण रेलवे है। कोंकण रेलवे का निर्माण उन्नीस में हुआ था। ये 760 किलोमीटर लंबा रेल मार्ग है जो महाराष्ट्र में रोहा से लेकर कर्नाटक के मैंगलोर को जोड़ता है या मैंगलोर तक जाता है। ये आ, कोंकण रेलवे को हम इंजीनियरिंग का एक चमत्कार कह सकते हैं या अनूठा उदाहरण हम कह सकते हैं, क्योंकि ये रेल मार्ग जो है वो 146 नदियों 146 नदियों या छोटी-छोटी जो धाराएँ होती हैं उनसे होकर 2000 पुलों और इक्यानवे सुरंगों, इन सभी को पार करता है ये कोंकण रेलवे। कहाँ से? महाराष्ट्र के रोहा से लेकर कर्नाटक के मैंगलोर तक।
और इसी मार्ग में हम देखेंगे कि एशिया की सबसे लंबी सुरंग भी इसी रेलवे लाइन में मिलती है और इसकी लंबाई जो है वो पैंसठ किलोमीटर है। इस उद्यम से कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र इन तीनों राज्यों की जो है वो भागीदारी है इस उद्यम में। यूँ तो यदि हम बात करें तो प्राचीन समय से ही, प्राचीन समय मतलब जब ब्रिटिश उपनिवेश काल था, ब्रिटिशर्स का शासन था, उस समय से ही रेल मार्ग का जो है वो विकास किया गया है। और कहाँ तक विकास किया गया था? जो कच्चे माल के क्षेत्र हैं, जो फसलों के बागानी क्षेत्र थे, या हम कहें कि और व्यावसायिक फसल क्षेत्र जो थे, वहाँ से लेकर अलग-अलग अलग-अलग जो छावनी वाले क्षेत्र थे, वहाँ तक रेल मार्गों से इन सभी को आपस में जोड़ा गया था। लेकिन उस समय जो ये रेल मार्ग का विकास किया गया, उसका महत्वपूर्ण उद्देश्य उन ब्रिटिशर्स का था कि यहाँ के संसाधनों का शोषण करना, और इसी उद्देश्य से उन्होंने विभिन्न रेल मार्गों का विकास किया। लेकिन जैसे ही हमने स्वतंत्रता प्राप्त की, हम स्वतंत्र हुए, तो हम देखते हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ये जो पूरे रेल मार्ग का विकास है या रेल जाल का जो विकास है, वो पूरे पर्वतीय क्षेत्र, पहाड़ी क्षेत्र और जो दुर्गम स्थान थे या छोटे-छोटे जो ग्रामीण शहरी क्षेत्र हैं, वहाँ तक भी इस रेल मार्ग का विकास जो है वो किया गया। और इसमें महत्वपूर्ण यदि हम कहें तो हमने देखा था जैसे मेट्रो रेल, ये भी इस भारतीय रेल की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। और साथ ही साथ कोंकण रेलवे, जिस पर अभी हमने चर्चा की, ये भी एक भारतीय रेल की महत्वपूर्ण उपलब्धि, या हम इसे कह सकते हैं कि इंजीनियरिंग का एक अनूठा उदाहरण, एक अभूतपूर्व चमत्कार के रूप में हम इसे जान सकते हैं, जो कि भारत के पूरे पश्चिमी तटीय क्षेत्र में महाराष्ट्र से लेकर मंगलौर तक विस्तृत है। अब जैसे हमने सड़कों के घनत्व की बात की थी और हमने देखा था कि इसका घनत्व जो है वो पूरे भारत में एक समान नहीं है, ठीक उसी प्रकार भारतीय रेल का जाल भी जो है वो पूरे भारत में एक समान रूप से नहीं फैला हुआ है। और इसके असमान वितरण का प्रमुख कारण जो है वो हम मान सकते हैं कि इसमें भी स्थलाकृति संबंधी विविधता या आर्थिक विकास का जो स्तर है या प्रशासकीय स्तर, ये सभी जो कारक हैं ये महत्वपूर्ण योगदान देते हैं।
इसके साथ ही साथ जनसंख्या ये भी जो है वो इसका महत्वपूर्ण फैक्टर है जो इस रेल के विकास को, रेल के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देती है। बच्चों, हमारा भारतीय रेल जो है वो पूरे भारत देश के राजस्व का एक महत्वपूर्ण सोर्स है, या हम कहें कि आ, सबसे ज़्यादा राजस्व की प्राप्ति जो है वो इस रेल के माध्यम से ही भारतीय रेल से देश को होती है। तो हम ये कहें कि जहाँ पर सघन जनसंख्या अधिक आ, मिलेगी, जहाँ पर बहुत अधिक लोग आ, निवास करेंगे, वहाँ पर ज़्यादा आवागमन होगा, जहाँ पर उद्योग ज़्यादा स्थापित होंगे, बड़ा बाजार क्षेत्र होगा, वहाँ से कच्चे माल के आदान प्रदान के लिए या बाजार तक आ, माल या उत्पादित जो माल है उनके आदान प्रदान के लिए, उनके परिवहन से जो है इसी से तो आ, आय की प्राप्ति होगी देश को। तो ये भी एक महत्वपूर्ण फैक्टर है और इसी कारण हम देखते हैं कि पूरे उत्तर भारत का जो हमारा विशाल मैदान है वहाँ पर भारतीय रेल का एक महत्वपूर्ण जाल या विशाल जाल जो है वो बिछा हुआ है। और कारण यही है कि ये पूरा क्षेत्र स्थलाकृति से संबंधित यदि हम बात करें तो एक समतल मैदान है जहाँ पर रेल लाइन को बिछाना जो है वो एक टास्क नहीं है, मतलब कम खर्चीला है और सरल और सुगम भी है। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहाँ पर भारत की एक विशाल जनसंख्या या जनसंख्या का एक विशाल आकार जो है वो इसी क्षेत्र में निवास करता है और आर्थिक विकास का स्तर भी यहाँ पर हमें उच्च देखने को मिलता है। और यही सब कारण है जो पूरे उत्तर भारत के इस क्षेत्र में हम देखेंगे कि रेल लाइन या ये पटरियों का जो है वो अधिक जाल देखने को मिलता है या सघन जाल जो है वो बिछा हुआ है। लेकिन यदि हम हिमालय के दुर्गम क्षेत्र में चले जाएं, हिमालय की पूरे पर्वतीय क्षेत्र में चले जाएं, या हम पूर्वोत्तर राज्यों में जहां पर घना वन आच्छादन है, साथ ही उबड़ खाबड़ पर्वतीय क्षेत्र हैं, यदि हम पूरे दक्षिण के पठारी क्षेत्र में आ जाएं, यहाँ भी उबड़ खाबड़ भूमि होने के कारण मतलब स्थलाकृति जो है वो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण फैक्टर है, जिसके कारण हमें यहाँ रेल जाल जो है उसकी सघनता कम देखने को मिलती है, क्योंकि ये खर्चीला तो है ही और साथ ही साथ यहाँ पर हम देखेंगे कि जनसंख्या भी अपेक्षाकृत थोड़ी कम निवास करती है। और यदि हम उत्तर के विशाल पर्वतीय क्षेत्र में चले जाएं, सुदूर उत्तर में, तो वहाँ पर तो हम देखेंगे कि बहुत कम बसाहट जो है वो जनसंख्या की हमें मिलती है। इन सभी कारण से इस उत्तर के विशाल मैदानी क्षेत्र की अपेक्षा यहाँ पर हमें जो रेल जाल की सघनता है वो बहुत कम देखने को मिलती है।
बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि भारत का मेघालय जो है वो एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पर एक भी रेल जाल जो है वो हमें देखने को नहीं मिलता। तो अब हमने चर्चा की रेल परिवहन पर, जो आपके स्थल परिवहन की एक दूसरी महत्वपूर्ण विधा थी। अभी हमने बात की रेल परिवहन पर, अब आइए हम चर्चा कर लेते हैं स्थल परिवहन की तीसरी महत्वपूर्ण विधा, जिसे हम पाइपलाइन परिवहन कहते हैं। पाइपलाइन परिवहन भी जैसे रेल परिवहन हमारे स्थल परिवहन में एक चमत्कार के रूप में सामने आया, ठीक उसी प्रकार पाइपलाइन परिवहन को भी हम एक अद्वितीय चमत्कार से कम नहीं मान सकते। और कारण क्या है? ये स्थल भाग से तो हम इसका परिवहन कर ही सकते हैं, साथ ही साथ हम जो जलीय हिस्से हैं, चाहे वो समुद्र हो, नदियाँ हो, वहाँ उनके आंतरिक हिस्से से भी हम इस पाइपलाइन के माध्यम से परिवहन कर सकते हैं। हाँ, तेल और गैस जैसी जो चीज़ें हैं या जो पदार्थ हैं, इनका परिवहन तो पाइपलाइन के माध्यम से किया ही जाता है। आपको ये बात जानकर और भी आश्चर्य होगा और इसीलिए हम इसे कह रहे हैं कि ये किसी अद्वितीय चमत्कार से कम नहीं है। लौह अयस्क जैसी जो सॉलिड चीज़ें हैं, मतलब जो ठोस पदार्थ है, उसे भी चूर्ण या स्लरी के रूप में परिवर्तित करके पाइपलाइन के माध्यम से भेजा जाता है। और इसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण यदि हम भारत में बात करें तो कुद्रेमुख से मंगलूर बंदरगाह तक लौह अयस्क को स्लरी या चूर्ण के माध्यम से बनाकर पाइपलाइन के द्वारा परिवहन किया जाता है। और हमारे छत्तीसगढ़ में भी जो लौह अयस्क उत्पादित होता है बैलाडीला क्षेत्र में, हम छत्तीसगढ़ के दक्षिणी क्षेत्र में आ जाएं बैलाडीला, तो वहाँ पर भी उत्पादित जो लौह अयस्क है उस लौह अयस्क को स्लरी या चूर्ण के रूप में बनाकर पाइपलाइन, पाइपलाइन के माध्यम से दूसरे स्थानों को भेजा जाता है। तो भाई हम जो लिक्विड चीज़ें हैं, जैसे लिक्विड पदार्थ हैं, चाहे हम तेल की बात कर रहे हैं या दूध की बात कर रहे हैं या गैसीय फॉर्म में प्राकृतिक गैस की बात कर रहे हैं, तो इन्हें तो भेजा ही जाता है। और अब हमने इसमें जो सॉलिड चीज़ें जैसे लौह अयस्क को भी जब हम स्लरी या चूर्ण बनाकर पाइपलाइन के माध्यम से परिवहन कर रहे हैं तो ये हमारे लिए चमत्कार से कम नहीं है। और पाइपलाइन परिवहन का एक महत्वपूर्ण फायदा या लाभ ये होता है कि एक तो इसके माध्यम से परिवहन जो है वो बहुत सस्ता होता है। प्रारंभिक समय में ही जब इस पाइपलाइन का निर्माण किया जाता है तो उसकी प्रारंभिक लागत ही जो है वो थोड़ी अधिक आती है। उसके बाद बहुत ज़्यादा उसके मेंटेनेंस के लिए या बाद में उसके द्वारा परिवहन में बहुत अधिक खर्च जो है वो नहीं किया जाता। तो इसीलिए ये पाइपलाइन परिवहन जो है वो हमारे लिए एक सस्ता, सुगम और सरल परिवहन का माध्यम है। इस पाइपलाइन का जब निर्माण किया जाता है तो स्टील की पाइपलाइन के ऊपर बिटुमिन की एक परत चढ़ाई जाती है और इस बिटुमिन की परत के ऊपर ग्लास फाइबर की भी एक लेयर जो है वो लगाई जाती है। और वो इसलिए लगाई जाती है ताकि आ, स्टील में आ, जो है वो जंग लगने का खतरा रहता है। तो इस इसे लगाने से आ, उसमें पाइपलाइन में या पाइप में जंग नहीं लगता और साथ ही चीज़ें या जो पदार्थ हैं वो उसमें फंसती नहीं है, वो अच्छे से स्लिप होकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती हैं। अब इस पाइपलाइन परिवहन का एक और महत्वपूर्ण लाभ यदि हम देखें तो जो देश के सुदूर आंतरिक भाग हैं या हम कहें कि इस सुदूर आंतरिक भाग में स्थित जो शोधनशालाएँ हैं, तेल शोधनशालाएँ हैं, चाहे हम बात कर ले बरौनी की, मथुरा, पानीपत, इन सभी से या यहाँ पर स्थापित जो गैस संयंत्र हैं वहाँ तक भी कच्चे माल की जो आपूर्ति है वो इस पाइपलाइन के माध्यम से ही संभव हुई है। अब आ, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के आ, जो अधीन स्थापित है ऑयल इंडिया लिमिटेड, ये कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के अन्वेषण का अन्वेषण मतलब आ, उसमें खोज, उसके साथ ही साथ वहाँ पर उत्पादन और उत्पादित पदार्थ का परिवहन करने के लिए ये कार्य जो है वो ऑयल इंडिया लिमिटेड करती है। इसकी स्थापना हम कह सकते हैं या संयुक्त रूप से इसे जो निगमित किया गया था वो 1959 में किया गया था। और यदि हम बात करें एशिया में, तो एशिया में जो पहली पाइपलाइन है वो ग्यारह किलोमीटर लंबी पाइपलाइन बिछाई गई, जो कि असम के नहरकटिया तेल क्षेत्र से लेकर बरौनी के तेल शोधन कारखाने तक बिछाई गई। और इस पाइपलाइन को बिछाने का जो कार्य है वो भी ऑयल इंडिया लिमिटेड ने ही किया था। और असम के नहरकटिया के तेल क्षेत्र से जो बरौनी तेल शोधन कारखाने तक पाइपलाइन बिछाई गई, उसे 1966 में कानपुर तक विस्तृत कर दिया गया या कानपुर तक इसका विस्तार किया गया। यदि हम पश्चिम भारत में बात करें तो पश्चिम भारत में हम देखेंगे कि अंकलेश्वर कोयली, मुंबई हाई कोयली और हजीरा विजयपुर और जमशेदपुर जिसे हम एच वी जे पाइपलाइन भी कहते हैं, ये भी एक महत्वपूर्ण पाइपलाइन है। और हाल ही में हम देखेंगे कि बारह सौ छप्पन किलोमीटर लंबी पाइपलाइन सलाया गुजरात से लेकर मथुरा, यूपी में स्थित जो मथुरा है, वहाँ तक बिछाई गई है। और इनके अलावा नुमालीगढ़ से लेकर सिलीगुड़ी तक 660 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन बिछाने का भी मतलब हम कह सकते हैं कि ये पाइपलाइन निर्माणाधीन है।